आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
The question is refer to the following figures and answer the following questions given below. तो given below. तो यहाँ पर कुछ फिगर्स दिए गए हैं, इन फिगर्स को सबसे पहले हम आइडेंटिफाई करेंगे, फिर हम बताएंगे in which of these xylem lacks vessels which while phloem is devoid of companion cells. तो किस प्लांट के अंदर xylem होगा, phloem होगा, बट xylem के अंदर वेसल्स नहीं होंगी और phloem के अंदर companion cells नहीं प्रेजेंट होंगी। तो सबसे पहले तो हम इनको आइडेंटिफाई कर लेते हैं। ए प्लांट की बात करें तो ए हमारा एग्जाम्पल है फार्न का। और फर्न्स जो हैं वो हमारे टेरिडोफाइट्स के अंदर आते हैं। अब टेरिडोफाइट्स क्या हैं? वास्कुलर प्लांट हैं, फास्ट टेरिस्ट्रियल वास्कुलर प्लांट है, मतलब वास्कुलर टिश्यू, xylem और phloem यहाँ पर प्रेजेंट होंगे। xylem मेनली वाटर के कंडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, phloem फूड के कंडक्शन के लिए। बी की बात करें तो बी हमारा एग्जाम्पल है मोस का। मोस क्या है? कौन सा मोस है? फिनेरिया। इनको रखा गया है ब्रायोफाइट्स के अंदर। अब ब्रायोफाइट्स हमारे नॉन वास्कुलर प्लांट्स हैं, मतलब ब्रायोफाइट्स के अंदर xylem और phloem एब्सेंट होंगे, तो बी तो यहाँ पर गलत हो जाएगा। सी पर आ जाते हैं। सी क्या है? पाइनस प्लांट का एग्जाम्पल है। पाइनस को रखा गया है जिम्नोस्पर्म्स के अंदर। अब जिम्नोस्पर्म्स वो प्लांट्स हैं जो कि सीड्स तो बियर करेंगे, बट यहाँ पर जो सीड्स होंगे वो नेक्ड होंगे। तो ये भी हमारे वास्कुलर प्लांट हैं, xylem और phloem जो टिश्यू है वास्कुलर टिश्यू वो यहाँ पर प्रेजेंट होंगे। डी पर आ जाते हैं। डी हमारी एल्गी है। कौन सी एल्गी है? स्पाइरोगायरा। अब जो एल्गी है वो थैलोफाइटा के अंदर आएंगे। इनकी जो बॉडी है वो ज़्यादा डिफ्रेंशिएटेड नहीं होती है, ट्रू स्टेम्स, लीव्स और वास्कुलर टिश्यू यहाँ पर एब्सेंट होंगे, तो ये भी गलत है। अब ई पर आ जाते हैं। ई क्या है? यूग्लिना। तो ये हमारा प्लांट नहीं है, ये प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर इंक्लूड होता है। प्रोटिस्टा के अंदर रखे गए हैं सभी सिंगल सेल यूकैरियोट्स, तो ये भी गलत होगा। एफ की बात करें, एफ क्या है? एक फंगाई है। कौन सी फंगाई है? राइजोपस। तो ये हमारे हेटेरोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म है, मतलब अपना फूड खुद से प्रिपेयर नहीं कर सकते। यहाँ पर भी ये जो xylem और phloem है वो एब्सेंट होंगे। अब जिन प्लांट्स के अंदर हमारे xylem और phloem प्रेजेंट होंगे, बट यहाँ पर xylem के अंदर वेसल्स नहीं होंगी और phloem के अंदर companion cells नहीं होंगी, तो वो है हमारे ए और सी। ए होगा हमारा फर्न और सी होगा यहाँ पर पाइनस। तो करेक्ट ऑप्शन ए और सी होगा। तो वो प्लांट्स जिनके अंदर ये वेसल्स और companion cells प्रेजेंट होती हैं, अगर वो हमसे पूछा गया, पूछा जाए तो यहाँ पर हम आंसर देंगे एंजियोस्पर्म्स का। एंजियोस्पर्म्स के अंदर हमारे फ्लावरिंग प्लांट्स को रखा गया है। यहाँ पर जो xylem होगा उनके अंदर वेसल्स होंगी, जो phloem होगा उनके अंदर companion cells प्रेजेंट होंगी, बट यहाँ पर पूछा गया है जहाँ पर नहीं प्रेजेंट होंगी, तो correct option is A fern and C gymnosperms.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।